ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको भगवान भुलेनात के असिरवास से तीन अक्टूबर से सत्रा अक्टूबर याने कि इन पंद्रा दिनों में बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली है जान दोस्तो भगवान भुलेनात के असिरवास से आपके लिए 3 अक्टूबर से 17 अक्टूबर यानि कि इन 15 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है यूं कहें कि इन पंद्रा दिनों में भगवान भोलेनात के आशिरवास से आपके लिए सोने पर सुहागा होने वाला है जा दोस्तों खुसी के आशू नहीं रुखेंगे इन खुसकबरियों को सुनकर या दोस्तो भगवान भोले नात का सिर्वास से आपको इन 15 दिनों में नेक और पिरकार की बड़े-बड़े खुसकबरी, बड़े-बड़े लाब, धहनलाब और बड़े-बड़े सपलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बतल जाएगा या दोस्तो भी बड़ी खुसकबरियां कौन-कौनसी हैं इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अंततक अवश्य बने रहें और अंततक इस वीडियो को आप पूरा देखें तोकि इस वीडियो में आपके 3 अक्टूबर से 17 अक्टूबर याने किन 15 दिनों के शंपू दोस्तो हमारे हिंदु धर्म में कई देवी देवताओं की पूजा की जाती है जिन में से भगवान शिव के भक्तों की शंप्या अंगिनत है भगवान शिव को देवों के देव अर्थात महादेव भी कहा जाता है भगवान शिव को महादेव भुलेनात शंकर महेश रुद्र नीलकंट के नाम से भी जाना जाता है वेद में इनका नाम रुद्र है स्रश्टी की उत्पत्ती इस्थती एम संगहर के अधिपती भगवान शिव हैं तरदेवों में भगवान शिव संगहर के देवता माने गए हैं भगवान शिव और उनका नाम समस्त मंगलों का मूल है वे कल्यान की जनम भूमी तथा परम कल्यान में हैं समस्त मूल इस्थानवी भगवान शिव ही हैं ज्यान बल एक्षा और क्रिया सक्ती में भगवान शिव के जैसा कोई नहीं हैं वे सभी के मूल कारण, रक्षक, पालक तथा नियंता होने के कारण महेश्वर कहे जाते हैं। उनका आदी और अंत ना होने से वे अनंत हैं। भगवान भोलेनात, शीगर प्रशन होकर अपने भगतों के संपूर्ण दोसों को छमा कर देते हैं। तता धर्म, अर्थ, काम, मौक्ष, ज्यान, विज्यान के साथ साथ अपने आपको भी देते हैं। हमारे जोतिस सास्त्र के अनुशार कहा जा रहा है कि आने वाले समय में भगवान शिव आपके ऊपर अपनी अत्यादिक किरपा बरसाने वाले हैं। जिहां दोस्तों, इस बार भगवान शिव की किरपा से आपके जीवन में ऐसे सकारात्मक बदलाव देखने को आपको मिलने वाले हैं। जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा और इनके उमीद से कई गुना लाब आपको आने वाले समय में भगवान भुले नात्के आशिरवास से अब मिलने वाला हैं। जिसके कारण आपकी किस्मत भगवान भोले नात की किर्पा से आने वाले समय में चमक उठेगी और आप बहुती भग्य साली रहेंगे जिहां दोस्तों आप लोगों को भगवान महादेव भोले भंडारी की किर्पा प्राप्त होने वाली हैं आपके जीवन में ऐसी खुसकवरी आपको अब मिलने वाली हैं जिससे आपका दुस्मन डर जाएगा जिहां दोस्तों कोई बड़ी नोकरी अब आपको आने वाले समय में मिल सकती है पिता का आशिरवाद आपको मिलने वाला है रुकाओ अधन आपको वापस मिलेगा व्यपार में आ रही रुकावटें अब भगवान भोले नात के आशिरवाद से खत्म होंगी आपके जीवन में एक नए खुसकबरी का आप एहसास करेंगे जहां दोस्तों आपको आने वाले समय में भगवान भोले नात के आशिरवाद से आए और नोकरी में पदोन्नती मिलेगी व्यपार में आपको अब अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक इस्तिति आपकी काफी मजबूत होगी आपकी सबी अधूरे आर्थिक कार्रे अब भगवान भोले नात के आशिरवाद से पूरे होंगे और परिवार में शांती वे आनंद का माहुल रहेगा आपको आने वाले समय में भगवान भोले नात के आशिरवाद से कोई बड़ी खुसकबरी मिल सकती है भगवान शिव क किरपा से आपके सभी कार्रे अब सफल होंगे वैवसाय में आपको आचानक लाब होगा और आस्मिक धनलाब के भी आपके लिए अनेको योग बनेंगे साथी साथ नोकरी में पदुन्नती के भी आपके लिए आने वाले समय में अनेको योग हैं जहां दोस्तों आप लोगों के लिए भगवान भुलेनात के आशिरवास से आने वाले समय में दामपत्य जीवन, निजी जीवन, सार्वजनिक जीवन तथा वैपार में सुधार होगा, आस्मिक धनलाब होगा और गिरस्त जीवन में सुक्सांती रहेगी डेकोरेशन, गार्मेंट, कला जगत, आभूशन, सौंदर प्रसाधन, गमुनिकेशन, आधारित काम काजों से जुड़े लोगों को अपार सपलता अब मिलने वाली हैं भगवान शिव की किरपा से आपको बहुत बड़ा आर्थिक लाब अब हो सकता है जहां दोस्तों आपके उपर भगवान शिव अव अतियंत महरवान हो गए हैं पिछले समय में आपके जीवन में जितनी भी समस्याइं थी वे अब समाप्त होने वाली हैं आप अपने परिवार के साथ सुखी जीवन बिताने वाले हैं आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अच्छी होने वाली है बिजनिस करने वाले लोगों को अपने बिजनिस में अब लाब मिलने वाला है आपके उपर महादेव के किरपा दरश्टी सदेव बनी रहेगी जिसके कारण आप लोगों को आर्थिक लाब मिलने के बहुत सारे अफसर प्राप्त होने वाले हैं दोस्तों आप लोग आने वाले समय में नए वाहन भी खरीद सकते हैं आपके जीवन से धन सम्बंदित जो भी समस्याएं हैं वे अब दूर होने वाली हैं प्रेम करने वाले लोगों को उनके प्रेम में अब सफलता मिलेगी और आपका आने वाला समय बहुती अच्छा साबित होने वाला हैं दोस्तों आप लोगों के उपर भगवान महादेव की विशेश कृपा बनी रहेगी जिसके कारण आपको बहुत जाता अब वायदा मिलने वाला हैं आपको अपने जीवन में सफलताएं मिलने वाली हैं विध्यार्तियों के लिए आने वाला समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला हैं आपको अपने पिरतियोगी परिक्षाओं में सपलता प्राप्त होंगी इसके साथ ही आपका मन भी पड़ाई में अब लगने लगेगा दोस्तो आपको अपने कारेच्छित्र में किसी प्रकार की खुसकबरी अब मिल सकती है जिया दोस्तो आपके जीवन में जितने भी दुक दर्द आपको मिले हैं वे अब जल्द ही भगवान भुलेनात के आसिरवास से समाप्त होने वाले हैं या दोस्तों आपको संपत्यों में भी अधिक लाब मिलने वाला है आप सभी को अपने समस्याओं से जल्द अब छुटकारा मिलने वाला है यदि आप कोई भी कारे दूसरों की बलाई के लिए करते हैं तो इससे आपको ही लाब मिलेगा जमीन खरीदने के लिए भी आने वाले समय में आपको भगय का पूरा साथ मिलने वाला है भगवान भुलेनात के आशिरवास से आप आने वाले समय में अपने लिए एक जमीन खरीद सकते हैं आप आने वाले समय में अपने लिए मकान भी बना सकते हैं जिससे आपकी खुसी दोग नी हो जाएगी जिहां दोस्तों भगवान भोले नात के आसिरवास से आपके लिए आने वाला समय अतियंत शुभ रहने वाला है और भगवान भॉले नाज के आशिर्वास से आपको बहुत और अधिक धनलाब मिलने वाला है भगवान भॉले नाज श्वैम आपकी जोली खुसियों से भर देंगे और आप हर कटनाईं का सामना बहुत ही डट कर करेंगे और अपने जीवन में आप सफलताइं प्राप्त करेंगे आपकी आर्थिक इस्तिती में सुधार होगा और आपका जीवन भगवान भोलेनात के आसरवाद से काफी सुख में बनेगा जा दोस्तो भगवान भोलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै भोलेनात अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद